हर बार Rajasthan विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि आखिर जाट किसका साथ देंगे और किसकी खाट खड़ी करेंगे। जाट समाज जिस कौम से आती है वो Rajasthan में खासा प्रभाव रखती हैं। प्रदेश की बयासी ऐसी विधानसभा सीटें हैं जहां जाट और किसान बहुसंख्यक हैं। लिहाजा ऐसे में किसी भी पार्टी की जीत या हार में इस कौम का खासा योगदान रहता है। तो चलिए जानते हैं किसका साथ देने वाले हैं जाट कौम इस बार और कौन सी हैं ये बयासी सीटें जिस पर जाट बनाएंगे समीकरण। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं Rajasthan Samvad। तो पिछले चुनावों से शुरू करते हैं। तो 2013 के विधानसभा चुनाव में जाटों ने BJP का समर्थन किया था। वहीं 2018 की बात करें तो इस विधानसभा चुनाव में BJP को किसान कौम की नाराजगी का खामियाजा उठाना पड़ा था और Congress की जीत हुई थी। अब एक बार फिर से यही सवाल खड़ा हुआ है कि आखिर अब की बार जाट किसका साथ देंगे। दरअसल Rajasthan में BJP और Congress दोनों ही दल जाटों को साधने में जुट गए हैं। जोधपुर, नागौर, पाली, बाड़मेर, जैसलमेर और सिरोही से लेकर शेखावटी में चूरू, सीकर, झुंझुनू और बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, भरतपुर और धौलपुर तक में जाटों का खासा प्रभाव है। यहाँ जीत का फैसला और हार का फैसला यही कौम तय करती है। शेखावटी क्षेत्र की अगर हम बात करें तो चूरू की सादुलपुर, तारानगर, चूरू, सरदार शहर, रतनगढ़ और सुजानगढ़ सीटें प्रमुख हैं। सीकर के फतेहपुर, लक्ष्मणगढ़, धोद, दातारामगढ़, खंडेला, नीमका थाना और श्री माधोपुर झुंझुनू के पिलानी, उदयपुर वाटी, नवलगढ़, मंडावा, झुंझुनू खेतड़ी और सूरजगढ़ में इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। इधर अगर मारवाड़ की हम बात करें तो जोधपुर की लोहावट, शेरगढ़, ओसियां, भोपालगढ़, सरदारपुरा, जोधपुर, सूरसागर, लूणी, बिलाड़ा और पाली के जैतारण, सोजत, बाली, पाली, मारवाड़ जंक्शन, सुमेरपुर और जालौर के आहोर, जालौर, भीनमाल, रानीवाड़ा, सांचौर, नागौर के लाडनू, डीडवाना, जायल, नागौर खिंवसर, मेड़ता, डेगाना, मकराना, परबतसर के साथ साथ बाड़मेर की भी शिव, बाड़मेर, बायतू, पचपदरा, गुड़ामलानी, चौहटन और जैसलमेर की पोखरण और जैसलमेर इसमें शामिल हैं। इधर हम बात करें तो सिरोही की पिंडवाड़ा, आबू, रेवदर और सिरोही भी इसमें शामिल हैं। फिर बीकानेर की खाजूवाला, बीकानेर पश्चिम, बीकानेर पूर्व, कोलायत, लूणकरसर, डूंगरगढ़, नोखा के साथ साथ श्री गंगानगर की सादुल शहर, गंगानगर, करणपुर, सूरतगढ़, रायसिंहनगर के साथ साथ अनूपगढ़, हनुमानगढ़ की संगरिया, हनुमानगढ़, पीलीबंगा, लोहार और भद्रा सीटें प्रमुख हैं। अब हम अगर दोनों पार्टियों के प्लान की बात करें तो BJP का जो प्लान जाट है वो होगा। 2018 में BJP को जाटों की नाराजगी भारी पड़ी थी, लिहाजा ऐसे में BJP अब किसी भी सूरत में जाट समुदाय से नाराजगी मोल नहीं ले सकती।
सतीश पूनिया को जब प्रदेश अध्यक्ष पद से हटाया गया था तो उन्हें उपनेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी सौंप दी गई थी। पूनिया लगातार जाट समाज को साधने में जुटे हैं और यही एक बड़ा कारण है कि उन्हें पार्टी अलग-अलग मौकों पर आगे करती आई है और अब ज्योति मिर्धा का आना भी उनके प्लान को सक्सेसफुल बना सकता है। इधर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा जाट समाज से आते हैं। साथ ही कांग्रेस ने अपने कार्यकाल के दौरान जाट समाज को साधने के लिए कई कार्य किए। कांग्रेस ने टाइम टाइम पर कई जाट नेताओं को बड़ी जिम्मेदारियां भी दी और अब उम्मीद लगाई जा रही है कि वो इस जाट कौम को बड़ी ही अच्छे तरीके से साधने का प्लान बना चुकी हैं। इधर दूसरी तरफ हम देखें इन दोनों पार्टियों के इतर तो हनुमान बेनीवाल भी जाट समाज से आते हैं और एक बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है हनुमान बेनीवाल की और बेनीवाल भी जाट समाज के वोट इन दोनों पार्टियों से काटने की तैयारी में जुट चुके हैं। तो इस बार विधानसभा में जो चुनाव होने वाले हैं 2023 के, वो काफ़ी दिलचस्प हैं और जाट इस बार किसका साथ देने वाले हैं ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसी कौम से आते हैं, किसान कौम से आते हैं, तो आप भी बता सकते हैं कि आप इस बार किसका साथ देने वाले हैं, कौन सी पार्टी के साथ देकर उसको सरताज देंगे राजस्थान का। सब कुछ बता दीजिए, अपनी राय लिख डालिए कमेंट बॉक्स में और कैसा लगा वीडियो ये भी ज़रूर शेयर कीजिएगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखना ना भूलेगा Rajasthan Samvad. नमस्कार। कौन देखता है अब टीवी? टीवी पर आपको कितनों ने देखा ये कैसे पता चलेगा? घर घर इंटरनेट पहुंचने के बाद अब सब कुछ है डिजिटल।
आपका वीडियो कितनों ने देखा ये हर पल आपको पता चलेगा, इसलिए डिजिटल मीडिया में बनाइए अपनी पहचान।
साढ़े चार करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ और तीन लाख सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले राजस्थान के चैनल Rajasthan Samvad पर करवाइए कवरेज।
ज्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें seven double three double nine double zero five four nine पर।